फाइनली Realme 10 अपने इंडियन मार्केट में 9 जनवरी को लॉन्च होने जा रही है। ये एक mid range smartphone है जिसका प्राइस लगभग ट्वेल्व टू थर्टीन थाउज़ेंड होने वाला है। रियलमी ने इस फोन में काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें दे रखी है, जैसे कि इसमें 6.4 इंचेज का एमोलेड पैनल देखने को मिलता है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, और इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है, और इसकी जो ब्राइटनेस है वो भी लगभग अच्छी खासी देखने को मिलती है। ये फ़ोन 7.95 mm थिकनेस के साथ आता है, जो कि एक अल्ट्रा स्लिम फ़ोन है, और इसमें हमें लाइट पार्टिकल डिज़ाइन देखने को मिलती है, जो कि पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ आता है। और ये फ़ोन दो कलर में अवेलेबल है, वाइट और ब्लैक कलर में। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इसमें हमें मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी नाइन प्रोसेसर मिलता है, जो कि सिक्स एन एम पे बेस्ड है, और ये एक फोर जी गेमिंग चिपसेट है। तो गेमिंग करने में इसमें आपको किसी तरह की परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। इस फोन में सेल्फी कैमरा सिक्सटीन मेगापिक्सल का दिया है, जो कि साइड पंच होल के साथ आती है। बैक साइड में ड्यूअल कैमरा सेटअप दिया है फिफ्टी प्लस टू मेगापिक्सल का। बात करें इसकी बैटरी की, तो इसमें फाइव थाउजेंड मिली एम्पेयर की बैटरी दी हुई है thirty three watt super VOOC charge के साथ। इस फोन में हमें सभी तरह के सेंसर देखने को मिल जाते हैं, और इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो साइड माउंटेड दिया हुआ है। इसमें L P D D R four X RAM type और U F S two point two storage type दी हुई है, और साथ ही इसमें डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाती है, जिसमें टू सिम कार्ड और वन एस डी कार्ड लगा सकते हैं। ये phone out of the box शायद एंड्रॉयड थर्टीन पे आ सकता है। तो इस video में बस इतना ही। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर ले, video को लाइक और शेयर कर दें।